हाँ जी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं BS6 Himalayan के बारे में। हाँ जी दोस्तों, हिमालयन की कुछ पिक्स आ गई हैं, उसके बारे में पता लग चुका है, यानी कुछ स्पाई इमेजेस आ चुकी हैं, उसमें उसके नए कलर्स का पता लग रहा है। दोस्तों मैं पहले भी दो वीडियोस बना चुका हूं हिमालयन BS6 Himalayan के बारे में, जिसमें मैंने पहली वीडियो में ये बताया था कि कौन से 3 न्यू कलर आ रहे हैं, और उसमें बताया था, दूसरी वीडियो में ये बताया था कि कौन से दो जो New Features हैं वो आपकी BS6 Himalayan में आएंगे। वो दोनों वीडियोस आई बटन में वन बाय वन आ रही होगी। पहले आपकी 3 कलर्स वाली आएगी, फिर उसके बाद आपके जो 2 मेजर Changes यानी जो नए फीचर्स आने वाले हैं उसके बारे में आएगी। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो शुरू करते हैं, और उससे पहले हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हेमंत भट्ट और आप देख रहे हैं Moto Dost. Before starting a video, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड कलर का बटन है सब्सक्राइब का, जल्दी से क्लिक कर दीजिए ताकि आपके आप जो भी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन होती हैं बाइक से या रॉयल एनफील्ड से या किसी भी बाइक से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन होती हैं वो सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे जो मैंने फर्स्ट वीडियो में बताया था कि कौन से 3 कलर्स आ रहे हैं। तो इमेजेस आपकी स्क्रीन में आ रही होंगी जो इंडिया में आपकी BS6 Himalayan support की गई है। दोस्तों अगर आप इमेजेस को ध्यान से देख रहे होंगे तो ये वही बाइक है जो आपको आइकमा 2019 में दिखाई गई थी, इटली के जो शो में दिखाई गई थी, और मैंने उसी के बेस पे कहा था कि हाँ जो 3 न्यू कलर हैं वो आने वाले हैं, उनमें से एक कलर तो श्योर शॉट हो चुका है कि पहला कलर यही होगा, rocky red कलर होगा। ये बेसिकली ब्लैक एंड रेड का कॉम्बिनेशन है। फ्रंट से आप देखेंगे इसमें ग्रिल के साथ रेड कलर किया गया, बाकी जो टैंक का पोर्शन है वो ब्लैक है, यानी ब्लैक और रेड का एक अच्छा सा ऑप्शन है। कई लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आ रहा होगा, हो सकता है कि कई लोगों को पसंद ना आए, लेकिन पर्सनली मुझे ये कलर बहुत ज़्यादा पसंद आया है। दोस्तों दो और ऐसे कलर हैं जो बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, लेकिन अभी तक उसकी कोई स्पाई इमेजेस आई नहीं है, लेकिन मुझे 100% श्योर है कि वो दोनों कलर आज नहीं तो कल तो आ ही जाएंगे। तो दूसरा कलर है lake blue कलर। हाँ जी दोस्तों, ये व्हाइट और ब्लू का एक कॉम्बिनेशन है, आप ध्यान से देख रहे होंगे। ये कलर भी वैसे बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। ये उसी तरह से कॉम्बिनेशन बनाया गया है कि जिस तरह से ब्लैक और रेड का कॉम्बिनेशन बनाया गया है, यानी आपको ब्लू और व्हाइट का दोनों को कलर्स देखने को मिल रहे होंगे। दोस्तों अगर बात करें मेरा फेवरेट कलर कौन सा है इन तीनों में से, तो दोस्तों ये दोनों कलर मेरे फेवरेट हैं, लेकिन सबसे फेवरेट नहीं है। मेरा सबसे फेवरेट कलर है gravel grey. हाँ जी दोस्तों, इमेजेस आपकी स्क्रीन पे आ गई होंगी, आप ध्यान से देख सकते हैं। ये ग्रे कलर का एक कॉम्बिनेशन है यार, इसमें कहीं जगह ब्लैक भी आपको मिलेगा और कहीं जगह ग्रे भी मिलेगा। ये कलर तीनों कलर से सबसे ज्यादा बेटर लग रहा है और मेरे हिसाब से जब मार्केट में ये बाइक आएगी तो इसी कलर की सबसे ज्यादा डिमांड रहेगी। दोस्तों बात करते हैं कि क्या और Changes आने वाले हैं। मैं पहले वीडियो बना चुका हूं, मैं फिर भी आपको बताता हूं कि क्या Changes आने वाले हैं। पहला चेंज है हैजार्ड लाइट। हाँ जी दोस्तों, इसमें आपको हैजार्ड लाइट देखने को मिलेगा और इसका फायदा क्या होता है वो यार वो वीडियो आप मेरी देख सकते हैं, उसमें मैंने डिटेल में बताया कि इसका फायदा क्या है। दोस्तों दूसरा चेंज है Switchable ABS। हाँ जी दोस्तों, पहले जो आपकी हिमालयन आती थी उसमें स्विचेबल ABS नहीं मिलता था, लेकिन राइट now आपको स्विचेबल ABS मिलेगा। इसका यार बहुत ज़्यादा बेनिफिट है। फिर से मैं यही कहूँगा कि वो वीडियो देख लीजिए, उसमें मैंने डिटेल में बताया कि स्विचेबल ABS होता क्या है। दोस्तों तीन Changes के बारे में हम बात कर चुके हैं और चौथा चेंज है कैटालिटिक कन्वर्टर। हाँ जी दोस्तों, BS6 की जितनी भी बाइक हो, चाहे वो CD deluxe है या फिर आपकी रॉयल एनफील्ड क्लासिक 350 है, सब में कैटालिटिक कन्वर्टर लगा हुआ है। ये कार्बन को कलेक्ट करने, बेसिकली जो भी हार्मफुल पोल्यूशन होते हैं या कार्बन होते हैं, ये उसको कंट्रोल करने के लिए लगाया जाता है। उसके अलावा आपको ऑक्सीजन सेंसर भी इसमें लगा हुआ मिलेगा। ये ऑक्सीजन सेंसर वहीं लगा होगा जहां पे क्लासिक 350 का ऑक्सीजन सेंसर लगा हुआ है। अगर इसके अलावा बात करें कि क्या और छोटे मोटे Changes होंगे, तो हाँ दोस्तों, इसमें थोड़ा बहुत कॉस्मेटिक Changes भी होंगे। देखिए जहां पे पहले हिमालयन लिखा होता था, अगर आप ध्यान से इमेजेस में देख रहे होंगे तो वहां पे अब व्हाइट कलर से, यानी जो पहले हिमालयन लिखा होता, देखिए फर्स्ट टाइम जब मैंने वो हिमालयन का लोगो देखा था तो मुझे लगा ही नहीं था कि हिमालयन का लोगो, मुझे ऐसा लगा था जैसे किसी टायर का निशान है। और सबको मेरे ख्याल से जो फर्स्ट टाइम देखते हैं उनको शायद ऐसा होता होगा। अगर आपको ऐसा लगा था तो भाई कमेंट सेक्शन में मुझे पक्का बताना, क्या पता शायद मेरे को ये लिखा हुआ हो, क्या पता सबको ऐसा होता हो। तो फर्स्ट टाइम मुझे ऐसा लगा था जैसे एक टायर का निशान है, लेकिन अगर ध्यान से देखें तो उसमें हिमालयन लिखा हुआ है। लेकिन अब क्या होगा कि वो टायर का निशान जैसा वो बना हुआ है वैसा ही बना रहेगा, लेकिन जो हिमालयन है उसको व्हाइट कलर से पेंट कर दिया गया, तो यानी थोड़ा सा हाईलाइट कर दिया गया। यार वो बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है और मेरे ख्याल से पुराने वाले से भी ज़्यादा बेटर लग रहा है। आफ्टर that जब ये बाइक आ जाएगी मार्केट में, मुझे लगता है जो इनके पास पुरानी हिमालयन है वो भी ये एक्सपेरिमेंट अपनी बाइक के साथ जरूर करेंगे। बाकी दोस्तों इसके अलावा भी कई छोटे मोटे और Changes हो सकते हैं। एक चेंज और भी सुनने में आया, लेकिन देखिए इसके बारे में कंफर्म नहीं है, लेकिन मैं फिर भी आपको बता देता हूं कि इसमें शायद side stand engine kill switch लगा हो। यानी देखिए जब आपकी बाइक को स्टैंड लगा हुआ है, यानी आपका बाइक का साइड स्टैंड लगा हुआ है, तो आपकी जो बाइक है वो स्टार्ट नहीं हो सकती, ऐसा फीचर इसमें दिया जाएगा। पहले भी देखिए कई बाइक्स में ये फीचर आता है, लेकिन अब राइट now इस बाइक में भी दिया जाएगा। ये कंफर्म नहीं है, 100% कंफर्म न्यूज नहीं है, लेकिन हो सकता है कि ये चीज इसमें दी जाए। अब बात करते हैं Launch Date की। आप सब लोग यही सोच रहे होंगे कि ये बाइक कब लॉन्च होने वाली है। तो मैं आपको बता दूं कि जैसे देखिए पिछली बार क्लासिक 350 की इमेजेस आई थी, उसके बाद 10 या 12 दिन बाद आपकी जो बाइक है वो मार्केट में आ गई थी। तो उसी तरीके से हो सकता है कि ये जनवरी एंड में, यानी इस मंथ के एंड में भी मिल सकती है और फरवरी स्टार्टिंग से पहले पहले आपको मिल जाए। यानी इस बीच बीच में ये बाइक आपको मार्केट में मिल जाएगी। और जैसी ये बाइक मिलेगी, यार देखिए प्रॉब्लम क्या होती है कि मैंने एक पहले वीडियो बनाई थी, यानी जो कल वीडियो बनाई थी क्लासिक 350 की BS6 model में। देखिए मैं चंडीगढ़ में रहता हूँ और चंडीगढ़ में क्लासिक 350 BS6 model वाली बहुत लेट आई, तो that's why जो मेरी वीडियो है, रिव्यू वीडियो है, वो काफ़ी लेट आई। तो हो सकता है कि यार मेरे चंडीगढ़ में दोबारा से लेट आए तो शायद मैं वीडियो भी थोड़ा सा लेट बनाऊं, लेकिन यार जब भी आएगी मैं 100% आपके लिए एक वीडियो तो जरूर बनाऊंगा।
हाँ जी दोस्तों, अब बात करते हैं Price की। तो Price में अब बात करें तो कितना डिफरेंस आएगा। देखिए 100% कंफर्म नहीं है कि कितना डिफरेंस होगा, क्योंकि कंपनी वालों को भी अभी इस चीज़ के बारे में कोई नॉलेज नहीं है। That's why हम कह नहीं सकते कि कितना ज़्यादा डिफरेंस आएगा, लेकिन मोटा मोटा हिसाब लगाया जाए तो 5 से लेके 12,000 तक का डिफरेंस हो सकता है। तो मोटा मोटा देखा जाए तो ठीक है, इतना डिफरेंस भी होना ठीक है, क्योंकि यार देखिए कई चीज़ें हमें एक्स्ट्रा मिल रही हैं और देखिए BS6 norms में इंजन को कन्वर्ट करा है तो कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत तो कॉस्टली वो होगा ही। तो इतना जो rate है, फ़र्क है, वो थोड़ा बहुत जेन्युइन ही है, यानी 5 से लेकर 12,000 तक का डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा। तो दोस्तों अब वीडियो को करते हैं यहीं पे एंड, और जाते जाते मैं आप सबको ये बात कहना चाहूंगा कि अपने देश से बहुत सारा प्यार करें, अपनी फैमिली की रिस्पेक्ट करें और Moto Dost देखना मत भूलिए। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।